दोस्तों Nothing Phone 2 इंडिया में लॉन्च हो चुका है। जैसे हाइप Nothing Phone 1 की थी, जैसे फ़ोन लॉन्च हुआ, कुछ अलग सा आपको यहाँ पे देखने मिला, जैसे कि ग्लिप इंटरफेस वगैरह। Nothing Phone 1 को ध्यान में रखते हुए लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि Nothing Phone 2 के अंदर भी कुछ ना कुछ तो यहाँ पे हमें अलग देखने मिलेगा, इनोवेशन के मामले में या फिर लुक या फिर डिजाइन के मामले में। लेकिन इस बार के Nothing Phone 2 में कुछ भी अलग से नया इनोवेशन या फिर कुछ भी आपको अलग सा डिजाइन या फिर लुक देखने नहीं मिला। Nothing Phone 2 का लुक या फिर डिजाइन जो है बिल्कुल सेम टू सेम है Nothing Phone 1 के जैसे ही। बस जो कमियां आपको Nothing Phone 1 में देखने मिली थी उन सभी को यहाँ पे क्लियर और सॉर्ट आउट करने के बाद में Nothing Phone 2 को लॉन्च कर दिया गया है। ये अच्छी बात है कि Nothing Phone 2 इंप्रूव होके आया हुआ है, लेकिन अभी इसकी प्राइस भी इन्होंने इंप्रूव कर दी है। Nothing Phone 2 में आपको तीन वेरिएंट देखने मिलते हैं। जो बेस्ट वेरिएंट है वो है एट जी बी एक सौ अट्ठाईस वाला, इसकी प्राइस स्टार्ट होती है पैंतालीस हजार रुपए से। अगला वेरिएंट है बारह दो सौ छप्पन वाला, इसकी प्राइस है पचास हजार रुपए। और सबसे आखिरी वाला वेरिएंट है बारह जीबी पाँच सौ बारह वाला, इसकी प्राइस रखी है पचपन हजार रुपए। प्लस आपको बॉक्स में कोई भी अडाप्टर यानी कि चार्जर देखने नहीं मिलता, वो आपको अलग से दो या फिर तीन हजार रुपए खर्चा करके लेना पड़ेगा। हाँ, एक बात प्लस यहाँ पे यह है कि अगर आपके पास में एक्सिस का डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड होगा तो आपको इंस्टेंटली तीन हजार रुपए का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट फिर भी ये फोन महंगा ही है। अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करो नथिंग को, Nothing Phone 1 आया, अभी 2 आ चुका है। इनकी सोच क्या है कि ये अपने फोन को अलग रखना चाहते हैं, यानी कि ये अपने ब्रांड को यानी कि नथिंग को या फिर इनके स्मार्टफोन को एक प्रीमियम और महंगे कैटेगरी में रखना चाहते हैं, जैसे कि सैमसंग और एप्पल। भले बाद में इनकी प्राइस ये कम कर दे, लेकिन स्टार्टिंग में फोन महंगा लॉन्च करेंगे। जैसे Nothing Phone 1 लॉन्च हुआ था 35,000 के आसपास, बाद में ये फोन आपको 25-26 तक मिल रहा था। और जैसे अभी कुछ बीबीडी सेल वगैरह आती है तो डेफिनेटली Nothing Phone 1 आपको फिर से 25 और 26 के बीच मिलने लग जाएगा। और बहुत ही जल्द Nothing Phone 2 की प्राइस भी ड्रॉप होने वाली है, बिल्कुल कंफर्म है। तो अभी के लिए अगर आप एक्साइटेड है Nothing Phone 2 के लिए तो बिल्कुल भी एक्साइटेड मत रहो, क्योंकि प्राइस सच में ज्यादा है, तो आप इसको बाय बिल्कुल भी मत करना, सोचना भी मत। तो थोड़ा वेट करो इसकी प्राइस ड्रॉप होने का। वैसे ये फोन अच्छा तो है, लेकिन अभी के लिए फोन आपको रिकमेंडेड नहीं है मेरी ओर। अब बात हम करें इसमें चेंजेस आपको क्या कुछ देखने मिलते हैं अगर आप इसको कंपेयर कर दो Nothing Phone 1 के मुकाबले में, या फिर क्या कुछ आपको इंप्रूवमेंट देखने मिलता है। जैसे इसकी प्राइस ड्रॉप होती है Nothing Phone 2 की, तो आपको ये कुछ पॉइंट समझना जरूरी है ताकि आप फिर ये फोन को खरीद पाओ। ओके, तो बात हम करें इसके कुछ चेंजेस की, तो Nothing Phone 2 में आपको सबसे बड़ा चेंज देखने मिलता है इसका चिपसेट यानी कि प्रोसेसर का। Nothing Phone 1 में आपको मिला था सेवन सेवेंटी एट जी का चिपसेट, Nothing Phone 2 में आपको देखने मिलता है एट प्लस जेन वन का चिपसेट, जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल है अभी के हिसाब से। तो रैम रोम टाइप की बात हम करें तो वो बिल्कुल सेम है Nothing Phone 1 और 2 के अंदर भी, जैसे कि L P D D R five की रैम और U F S three point one की आपको मिलती है स्टोरेज Nothing Phone 1 और 2 के अंदर भी। सेकंड इंप्रूवमेंट आपको देखने मिलता है Nothing Phone 2 में, जो कि है बैटरी कैपेसिटी और चार्जिंग स्पीड को लेकर के। Nothing Phone 1 की बैटरी थी फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की और ये चार्जिंग सपोर्ट करा था थर्टी थ्री वाट को। Nothing Phone 2 में बैटरी इंप्रूव कर दी गई, यहाँ पे आपको मिलती है दो सौ एम एच ज्यादा बैटरी। तो Nothing Phone 2 में आपको मिलती है सैंतालीस सौ एम एच की बैटरी, प्लस यहाँ पे फोर्टी फाइव वाट चार्जिंग का सपोर्ट भी दे दिया गया है, जो कि पहले थर्टी थ्री वाट का था। बट अनफॉर्चुनेटली या फिर बोलो स्ट्रेटेजिकली आपको बॉक्स में कोई भी चार्जर देखने नहीं मिलता, आपको अलग से बाय वो करना पड़ेगा, जैसे कि सैमसंग या फिर एप्पल कर रहा है, वैसे ये भी कर रहा है, अपने को कुछ अलग सा ये दिखाना चाहता है। थर्ड इंप्रूवमेंट है कैमरा के अंदर। वैसे आपको सेटअप बिल्कुल सेम देखने मिलता है रियर के अंदर। पहले भी दो कैमरा का सेटअप था, पचास एमबी का मेन कैमरा विथ ओएस के साथ में और पचास का अल्ट्रा वाइड। अभी आपको देखने मिलता है पचास एमबी का मेन कैमरा विथ ओएस के साथ में और पचास का अल्ट्रा वाइड। बस जो सेंसर है मेन कैमरा का जो कि पचास एमबी का है, वहाँ पे आपको मिलता है सोनी I am x eight ninety का सेंसर, जिसकी वजह से इसकी जो इमेज क्वालिटी या फिर इनहेंसिंग वगैरह जो कुछ प्रोसेसिंग वगैरह वो बिल्कुल अच्छी हो चुकी है। और यहाँ पे कैमरा के ऊपर उन्होंने काम भी किया हुआ है, जो कि पहले कुछ कमियाँ थी, अभी उन्होंने सॉर्ट आउट की है। और आप इसके रियर कैमरा से फोर के सिक्सटी एफ में वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हो। और जो सेल्फी कैमरा है Nothing Phone 2 का, वो थोड़ा इंप्रूव कर दिया गया। पहले सोलह एमबी का था, अभी आपको थर्टी टू एमबी का देखने मिलता है। तो जो कैमरा सेक्शन है Nothing Phone 2 का, वो डेफिनेटली आपको Nothing Phone 1 से तो इंप्रूव देखने मिलता ही है। Nothing Phone 1 में क्या था कि जो सेल्फी था या फिर रियर था, वो इतना बेटर इमेज आउटपुट आपको दे नहीं रहा था, लेकिन अभी आपको चेंजेस देखने मिल जाते हैं। अगला इंप्रूवमेंट है जो कि है डिस्प्ले के अंदर। पहले Nothing Phone 1 में आपको 6.5 इंच का डिस्प्ले मिल रहा था, अभी आपको मिलता है 6.7 इंच का बड़ा सा डिस्प्ले। और जो पंच होल था पहले आपको मिल रहा था लेफ्ट साइड कॉर्नर के ऊपर, अभी आपको सेंटर पंच होल देखने मिलता है। Nothing Phone 1 की जो रेगुलर ब्राइटनेस थी वो 500 निट्स की थी और पीक ब्राइटनेस 1200 निट्स की थी। और Nothing Phone 1 का जो डिस्प्ले था वो आउटडोर में इतना ब्राइट नहीं था, लेकिन अभी डिस्प्ले की ब्राइटनेस चेंज हो चुकी है। Nothing Phone 2 में आपको मिलती है थाउजेंड निट्स की रेगुलर ब्राइटनेस और 1600 निट्स की outdoor peak brightness. Nothing Phone 2 भी आता है 120 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ में, जो कि पहले भी वैसे ही था, लेकिन आपको यहाँ पे मिलता है एल टी पी ओ का पैनल। तो आप 60, 120 और अडेप्टिव के ऊपर भी सेट कर सकते हो, जो कि 1 हर्ट्ज से लेके 120 हर्ट्ज के बीच में अपने आप ही स्विच करेगा। Nothing Phone 2 में आपको स्लाइटली, बिल्कुल स्लाइटली जो चिन और बेजल्स है वो थोड़े कम देखने मिलते हैं Nothing Phone 1 के मुकाबले में। और फिफ्थ इंप्रूवमेंट है इसके ग्लिफ लाइट इंटरफेस के अंदर। वैसे रूमर्स तो ये थे कि आरजीबी लाइट यहाँ पे आ सकती है, बट ऐसे कुछ हुआ नहीं है। जो आपको व्हाइट ग्लिफ इंटरफेस देखने मिल रहा था वैसे आपको देखने मिलता है। और Nothing Phone 2 के साथ में आप ग्लिफ को बहुत ही अच्छे से कस्टमाइज भी कर सकते हो, जैसे कि आप अपने ओन रिंगटोन को सेट करके ग्लिफ लाइट को भी उसके साथ में कस्टमाइज कर सकते हो। और बात हम करें इसके ओएस अपडेट के बारे में, तो यहाँ पे क्लेम ये किया है कि आपको लगातार तीन साल तक की मेजर ओएस अपडेट मिलेगी और चार साल तक की सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेगी। हालांकि ये कितनी प्रॉम्प्ट रहेगी, कितने जल्दी अपडेट देने वाले, क्या कुछ है वो तो कुछ पता नहीं, लेकिन यहाँ पे क्लेम तो किया हुआ है कि आपको तीन साल तक की ओएस अपडेट मिलेगी। तो क्लियरली अगर मैं बात करूँ, Nothing Phone 2 definitely Nothing Phone 1 से इंप्रूव है। यहाँ पे जो कमियां Nothing Phone 1 में थी इस बार बहुत हद तक सॉर्ट आउट कर दी गई है, लेकिन फ़ोन की प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई, तो अभी के लिए ये फ़ोन आप स्किप कर सकते हो। जैसे इसकी प्राइस कम होती है आप डेफिनेटली Nothing Phone 2 को देख सकते हो, जो कि अच्छा फ़ोन तो डेफिनेटली इसके ऊपर इन्होंने काम किया हुआ है। लेकिन अगर आपको अभी के लिए स्मार्टफोन खरीदना है, आपको वेट नहीं करना, तो आप इस रेंज में बहुत से और भी ऑप्शन देख सकते हो Nothing Phone 2 को छोड़ करके। ये था मेरा कंप्लीट क्लियर और ऑनेस्ट ओपिनियन Nothing Phone 2 को लेकर के। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर सकते हो और साथ ही में चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो।